उत्तराखंड की डबल इंजन सरकार आम लोगों की शिकायतों को दूर करने के लिए बहुत पसीना बहा रही है। आपकी शिकायतों को दर्ज करवाने और उनका निराकरण करने के लिए हेल्पलाइन है और ऐप भी है। बस आपको गूगल प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करना है और निर्धारित फॉर्म में शिकायत दर्ज कर देनी है। आपको तुरंत शिकायत नंबर मिल जाएगा। आप चाहें तो ऐप पर अपनी शिकायत की प्रोग्रेस ट्रैक भी कर सकते हैं। कुछ दिन बाद आपके पास मैसेज आ जाएगा कि फलां तारीख को आपने जो शिकायत की थी और जिसका शिकायत क्रमांक मतलब कंप्लेंट नंबर फलां फलां था, वह शिकायत रिसॉल्व हो गई है, यानी कि शिकायत का निराकरण हो चुका है। अब यह बात अलग है कि शिकायत का निराकरण वास्तव में हो गया है कि नहीं। मैसेज आ गया है तो आपको मानना पड़ेगा कि शिकायत दूर हो चुकी है। हेल्पलाइन और इस तरह के ऐप के नाम पर क्या कुछ हो रहा है डबल इंजन सरकार में, विस्तार से बात करेंगे इस वीडियो में। मुख्यमंत्री हेल्पलाइन की असलियत भी खोलेंगे, जिसे लेकर अखबारों में रोज बड़ी बड़ी खबरें छपती हैं। वीडियो अंत तक देखेगा। नमस्कार, बात बोलेगी में आपका स्वागत। मेरा नाम है त्रिलोचन भट्ट और मैं करता हूं जन सरोकारों की बात। दोस्तों, जन सरोकारों की बात करने के लिए मुझे कहीं से कोई फंड नहीं मिलता। सरकार की टेढ़ी नजर रहती है वो अलग। आप यदि मेरा वीडियो अंत तक नहीं देखते, दूसरों तक नहीं पहुंचाते, कमेंट नहीं करते, लाइक नहीं करते, तो मेरी मेहनत बेकार चली जाती है। शहरों की स्ट्रीट लाइट खराब हो जाना आम बात होती है, लेकिन इनके खराब हो जाने से लोगों को बेहद मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। हम आज जानने का प्रयास करेंगे कि उत्तराखंड की टेंपरेरी राजधानी देहरादून में स्ट्रीट लाइट की शानदार व्यवस्था को कैसे मैनेज किया जा रहा है। शहर में स्ट्रीट लाइट लगाने और मेंटेनेंस का काम एक ठेकेदार कंपनी को दे रखा है सरकार ने। कंपनी गुजरात की है या कहीं और की, यह जानकारी नहीं मिल पाई। नहीं भी होगी तो कोई ना कोई गुजरात कनेक्शन इस कंपनी का जरूर होगा, यह तय है। नगर निगम प्रशासन और ठेकेदार कंपनी स्ट्रीट लाइट खराब होने के कारण आपको होने वाली परेशानी के प्रति बेहद संवेदनशील हैं। इस बात का मुझे तब पता चला जब मैंने नगर निगम के ऑफिस में जाकर अपने घर के आसपास की स्ट्रीट लाइटें खराब होने की शिकायत की। मेरा मोबाइल नंबर लेकर शिकायत दर्ज की गई, तुरंत मेरे पास मैसेज भी आ गया। बात 15 जुलाई की है, शिकायत दर्ज हुई और मेरे मोबाइल पर यह मैसेज आ गया जो आप देख रहे हैं। कंप्लेंट नंबर है S L U K zero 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 four zero zero seven seven.
मैसेज में कहा गया है कि शिकायत ईईएसएल फील्ड टीम को फॉरवर्ड कर दी गई है, 48 घंटे में शिकायत दूर हो जाएगी। मैसेज के दूसरे पार्ट में जानकारी थी कि आप गूगल प्ले स्टोर से ईईएसएल संपर्क नाम का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और इस पर शिकायत दर्ज कर सकते हैं, अपनी कंप्लेंट ट्रैक भी कर सकते हैं। तो साहब, मैंने भी तुरंत ऐप डाउनलोड किया और खुशी खुशी घर लौट आया। 21 जुलाई को मेरे फोन पर एसएसईएल कंपनी का मैसेज आया। मुझे पता चला कि मेरी शिकायत number S L U K zero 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 four zero zero seven seven थी, उसका निराकरण हो चुका है। मैंने 21 जुलाई की शाम को ईईएसएल ऐप पर फिर से शिकायत डाली। पिछली शिकायत का नंबर भी लिखा और कहा कि शिकायत सॉल्व करने कोई नहीं आया, पहले जैसी स्थिति थी वैसी ही है। फिर से मेरे पास मैसेज आया कि मेरी complaint number S L U K zero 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 four zero three eight three है। फिर से कंप्लेंट फील्ड टीम को फॉरवर्ड करने की बात कही गई और 48 घंटे में सॉल्व होने की। आज 9 अगस्त तक वे 48 घंटे खत्म नहीं हुए हैं। हाँ, लगता है कि इस ये ऐप जरूर खत्म हो गया है क्योंकि मेरे मोबाइल पर तो खुल नहीं रहा है। आपके मोबाइल पर खुले तो मेरी कंप्लेंट का नंबर डालकर ट्रैक कर दीजिएगा प्लीज। अब जरा मुख्यमंत्री हेल्पलाइन की भी बात कर लेते हैं। वह कितना शानदार और जानदार काम कर रही है, यह जानने से पहले जरा इस हेल्पलाइन को लेकर अखबारों में छपी खबरों पर एक नजर डालते हैं। यह खबर कहती है कि dehradun की डीएम ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेल्पलाइन पर दर्ज की गई शिकायतों के मामले में अब अधिकारी शिकायतकर्ता से खुद फोन करके पूछेंगे। ये भी लिखा गया है कि डीएम महोदया ने कुछ शिकायतों के मामले में खुद संबंधित अधिकारियों को फोन करके शिकायतों का निस्तारण करने के आदेश दिए। बहुत अच्छी बात। अब यह दूसरी खबर देखिए, कितनी लंबी चौड़ी खबर लगाई है। आहा, मजा आ गया। इस खबर ने पता नहीं कौन से पुण्य किए होंगे कि पूरे 5 कॉलम में खबर छपने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। बीच में हमारे बहुत ही धाकड़ मुख्यमंत्री जी का फोटो भी लगा है। खबर के अनुसार मुख्यमंत्री ने 25 जुलाई को सचिवालय में सीएम हेल्पलाइन पर आने वाली शिकायतों की समीक्षा की और इस हेल्पलाइन पर आने वाली शिकायतों के त्वरित निस्तारण के लिए नियमित समीक्षा करने के निर्देश दिए। ये अच्छा किया कि समीक्षा करने के निर्देश दिए, शिकायतों का निस्तारण करने के निर्देश नहीं दिए। मुख्यमंत्री जी भी जानते हैं कि शिकायतों का निस्तारण तो होना नहीं, फिर क्यों अपने निर्देशों की भद पिटवानी। इसलिए शिकायतों का निराकरण करने के नहीं बल्कि शिकायतों की नियमित समीक्षा करने के निर्देश देने का लारा लप्पा थमा दिया गया जनता के हाथ में।
मैं ये क्यों कह रहा हूं कि शिकायतों का निस्तारण तो होना नहीं, ये भी सुन लीजिए। जिस दिन यानी 25 जुलाई को मुख्यमंत्री शिकायतों के नियमित समीक्षा करने के निर्देश दे रहे थे, उससे चार दिन पहले यानी 21 जुलाई को मैंने मुख्यमंत्री हेल्पलाइन पर भी स्ट्रीट लाइट की शिकायत की थी। दरअसल बिना निराकरण किए ही निराकरण करने का मैसेज आया तो मुझे लगा कि ये शिकायत मुख्यमंत्री हेल्पलाइन पर जाएगी तो अधिकारियों की हवा टाइट हो जाएगी, तुरंत काम करवा देंगे। इस शिकायत के दर्ज होने का मैसेज भी आप देख लीजिए। 21 जुलाई सुबह नौ बजकर सोलह मिनट पर दर्ज हुई है। UKCMHL, शायद full form Uttarakhand chief minister helpline होगा। लिखा है आपके द्वारा प्राप्त, हिंदी में है, आपके द्वारा प्राप्त जानकारी को दर्ज कर लिया गया है, जिसका अनुरोध शिकायत क्रमांक C M H L zero seven two zero two four dash two dash five nine six one two zero है। सीएम हेल्पलाइन की सेवा लेने के लिए धन्यवाद। धन्यवाद पढ़ते ही मैं तो गदगद हो गया। सीएम साहब की हेल्पलाइन मेरे जैसे आदमी को धन्यवाद बोल रहा था। मैंने मन ही मन कई बार धन्यवाद दिया सीएम साहब को और स्ट्रीट लाइट दुरुस्त होने का इंतजार करने लगा। आज सत्रह दिन बाद भी स्ट्रीट लाइट देखने तक कोई नहीं आया। अरे हाँ, बीच में एक दिन एक अधिकारी नुमा आदमी या आदमी नुमा अधिकारी का फोन जरूर आया था। पूछा आपकी स्ट्रीट लाइट ठीक करने कोई आया क्या? मैंने कहा नहीं। इससे पहले कि मैं पूछता कब तक ठीक होगी साहब, तब तक फोन कट गया। तो dehradun में और पूरे उत्तराखंड में इस तरह से आम जनता की शिकायतें दे दनादन ठीक हो रही है। आपकी भी कोई शिकायत है और उसे दनादन ठीक करवाना चाहते हैं तो हेल्पलाइन पर कंप्लेंट करें। मुख्यमंत्री साहब किसी को मिले तो मेरी तरफ से एक रहबार संदेश जरूर दे देना, कहना कि भाई बहुत शानदार, तुम्हारे ऐप और तुम्हारे हेल्पलाइन ने बड़े लठगाड़ रखे हैं, इनका शिकायत निस्तारण का काम थोड़ा ढीला करवा दो, वरना किसी दिन पता चलेगा कि बाकी देश तो पीछे रह गया और उत्तराखंड विकास के मामले में अमेरिका और जो भी बाकी विकसित देश हैं उनसे आगे चला गया। ऐसे में भाई साहब बाकी देशवासियों को बहुत कष्ट हो सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आप महसूस करते हैं कि इस वीडियो को बनाने में मैंने थोड़ी बहुत मेहनत की है और आपको इससे कुछ काम की जानकारी मिली है तो लाइक कमेंट के साथ शेयर भी करें। यदि आप समर्थ हैं तो अपने जेब खर्च में से एक छोटी सी राशि निकालकर आर्थिक सहयोग अवश्य करें। आप YouTube पर वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन पर जाकर या सुपर थैंक्स पर जाकर सहयोग कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने बैंक डिटेल भी दी है। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज फॉलो करें। baatbolegi डॉट कॉम भी जरूर देखें। जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार।